आज जो कोश्चन में करने वाले हैं वो बारे दियस गिरवाल की फर्स बुख का फिफ चाप्टर और रहने वाला है रेटार्मेंट अफ पार्टनर से मेरे पास बुक का एडिशन वालेवल है 2024 उसके एकोडिंग आज का कोश्चन नुम्बर बनता है कोश्चन नुम्बर टू इस कोश्चन के में भी दो हमारे पर केसे हैं वह हम यहाँ पर करेंगे लेकिन आपको अगर रिवालेशन एकाउन पार्टनर्स केपिटल एकाउन और उसे मैंने बहुत इजी और शॉट पर तरीके तो समझा है डिस्कुप्शन में लिंक है बहुत इजी है सीको समझो जानो और फिर मेरे साथ यहाँ पर नुमारे को सौल करो चलिए सौल करना शुरू करते हैं हमारे पास आज का ये कोश्चन में पहला केस है हमारे पास मोहन लिख लेते हैं जो कि हमने लिख लिया इसके बाद कहते हैं मोहन इसमें से रिटार्मेंट दे रहा है मोहन कौन है बही सेकिंड वाला पर्सन है सेकिंड वाला पार्टर क्या हुआ कंपने दे चला गया लेकिन कहते हैं जो मोहन रिटायर और इस शेयर वास डिवाइड़ी ब दो लोग है याँ बर तो आपके पास मैं एक लाग रुपे दे रहा हूँ और इसे क्या करो equally बाट लो तो दोनों के पास कितना कितना मिलेगा equally आप बलोग है sir एक को मिलेगा sir पचास हजार रुपे और एक को मिलेगा पचास हजार रुपे राइट ठीक है लेकिन आपने calculation कैसे करी यह है कि 1 by 2 क्योंकि 1 को कितना मिलेगा भई आप में से एक करेशो एक और एक करेशो एक ठीक है यह यानि 1 रैशो वन तो यानि 1 by 2 करोगे तो 1 by 2 एक बार इसे मिला 1 by 2 एक बार इसे मिला था ना तो वह आएगा 1 लैक का 1 by 2 50,000 वन लक्का 1 by 2 50,000 इसी तरह से हमें क्या करना है equally करना है तो equally का मतलब क्या हुआ 1 ratio 1 में इूनोंने बांट लिया हम यहाँ पर क्या कराएंगे हाँ से हम हम multiply कराएंगे है ना यहाँ यहाँ पर जो मोहन ता उसका ratio क्या था 5 by 14 था तो 5 by 14 होने पर हमने उसे half से multiply कराना है हम लिखेंगे 5 by 14 multiply with half अब हमने इसका half करना है तो half कितना है इसका 5 by 28 यानि कि एक partner को मिलेगा 5 by 28 और दूसरे को भी मिलेगा 5 by 28 अब हमें करना क्या है बाकी partner को तो मिल रहा है क्योंकि मोहन तो company छोड़ के जा रहा है और बाकी partner को मिल रहा है तो हम क्या करेंगे बाकी partner का नाम दिखेंगे जैसे कि हमारे पास partner को है shift हमने लिखा shift का नाम shift का पुराना share लिखेंगे कितना था 5 by 14 उसमें plus कर देंगे उसे अब कितना मिल रहा है 5 by 28 मिल रहा है इसी तरह से दूसरे का भी लिखेंगे जो की है हरी हरी का जो share है पहले कितना था 4 4 by 14 अब क्या करेंगे उसे कितना मिल रहा है 5 by 28 दोनों को solve करेंगे दोनों के लिए algorithm निकालेंगे जो की common आजएगा 28 14 के table में 28 कितने times आता है 2 times उस 2 times की multiply करो 5 से कितना हैगा 10 plus 28 के table में 28 कितना times 1 time अब उस 1 time की multiply करो 5 से कितना हैगा 5 यह हो जाएगा हमालपास 15 by 28 अब यहाँ पर दूसरे निकालो यह आएगा हमारपा 28 14 के table में 28 कितना times 2 times 2 की multiply करो 4 से यह आएगा 8 pim m' efficient edma 25 आएक गरो 5 से कितना ऐगा 5 यहाप capability अब नए फाचा नई रेशो कितना है का फिप्टीन डेशो 13 गया निकलना था अभी तरह मारे क्या कर रहे हैं ठीक है यह पार्टनर्स के लिए हमें कहा जा रहा है कि यह पार्टनर तीन पार्टनर है जो कि है पी क्यू आर इसके इनमें रेशो है फाइव रेशो फोर रेशो वन और इसमें से जो रिटार्मेंट लेके जा रहा है वो जा रहा है हमारा पहला पार्टनर पी अब उसके बाइद कोई information नहीं है जब हमें question में से इतना बताया गया हो कि हमारे partners हैं, इनका ratio ये है और एक partner जा रहा है जो जा रहा है, उससे जाने दो, उसका share छोड़ दो जो बच गये हैं, वो बन गया हमारा नया ratio, तो नया ratio क्या गिलाएगा 4 ratio 1, चलिए इस तरह से हमारे question होना था जिसमें 2 cases थे, I hope आपको समझ माया होगा समझ माया होगा, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सस्क्राइब करें चैनल की playlist में जाएंगे तो TS गिरवाल, NCRT और DK गोल के solution आपको अलरड़ी uploaded मिलेंगे, chapter wise चलिए, होप करता हो समझ माया होगा आप मिलेंगे हमाँ आपको next video में